नमस्कार दोस्त रिमती जी की रसोई लाइफ इस्टाइल में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको कुर्कुरी भिंडी बना के दिखाऊंगी इसके लिए मैंने 500 ग्राम भिंडी थी काट लिया है इच्छे से साफ कर लिया था दोपे पोच करके इसको कट कर लिया है दो आलो लिया था मैंने मीडियम साइज का और दर लासून हरी मिर्ची अब मैंने गैस के उपर कढ़ाई रख दी इस अब देख सकते हैं तेल हमारा गरम हो गया है मैं इसमें जीरे खतड़का डालूगी और इसमें डालोगी लासून लासून हमारा लाल हो जाएगा फिर मै अपने अलू को डालूगी इसमें अलू डाल दिया है और अलू डाल करके मैं इसे चला दे रही है आलू हमारा हलका सल ब्राउम हो जाएगा फोड़ा सा अधा पक जाएगा फिर मैं हिंडी डालूगी फ्रेंड तो कि रिब हिंडी बनाने के लिए पहले आप आलू को ही डाल अब किर बार में आप बिंडी डालिएं आप देख सकते फ्रेंड जो मैंने आलू डाला था ये आलू आधा पक चुका है अब मैं इसमें भिंडी डाल देंगी फ्रेंड आप इसी तरह आलू को पहले आधा से जाधा पका लेंगे तो आपकी भिंडी बहुत अच्छी ड़नेगी ऐसे तो भिंडी मसाले वाली वी बनती है लेकिन मैं आज आपको कुरकिरे वाली भी बना के दिखा रहे हूं फेंड आप देखिए अब इसको हम ढग देंगे आज देख सकते पैन हमारी भेंडी तयार हो रही है तो गुरी भेंडी अब मैं इसके डाल दूँगी थोड़ा सा मसाला फैन के खाली धन्या पाउडर डालूगी तो थोड़ा सा हल ले डालूगी और मेंची हम लोग बहुत कम ठाटे पैन इसलिए हम थोड़ा सा काश्मीरी मे खाते हैं और हरी मेंची मैंने डाली है इसलिए आप अपनी पसंद से डालिएगा जैसना आपको लगेगा और यह मैं स्वादन स्वाद नमक डाल देगा और नमक डाल करके फ्रेंड इसको मैं फिर से मिक्स कर दे रही हूँ और मैं दो मिनाट तीन मिनाट और इसे दख दू और मारे भिंडी पहुत अच्छी तरफ प्त के तयाव हो चुकी है अगर मेरे भिंडी आपको पसंद आयी हो तो आप मेरे भिंडी को लाइक करियेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करियेगा फ्रेंड थैंक्यू फ्रेंड मेरी घंडी अच्छी तर से तयार हो चुकी मैंने एक प्लेट में निकाल के आपको दिखा रही हूँ कितनी अच्छी बनी है कितनी कुरकुरी बनी है तो मेरी घंडी और अलू अगर आपको पसंद आए तो आप जरूर लाइक सस्क्राइब करिएगा दोस्त और पूरा वीडि करिएगा थेंक यू दोस्त